नमस्कार साथियों माता पिता गुरुजन को नमन करते हुए आज के इस वीडियो सत्र को शुरू कर रहे हैं। आज हम लोग स्टडी करेंगे एक ऐसे पौधा की जिसका साइंटिफिक नेम rosemarinus officenalis है और इसे क्षेत्रीय भाषा में यानी कॉमन नेम रोजमेरी के नाम से जानते हैं। ये पौधा एक फ्लावरिंग प्लांट है, बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग प्लांट है और ये पौधा जो है लेबिएट फैमिली से बिलोंग करता है। इस पौधे को हैबिटेट जो है एशिया और अमेरिका है और electrohomeopathy साइंस में इस पौधे का इस्तेमाल रेड इलेक्ट्रिसिटी के अंदर में हुई है, जो खास करके इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के चिकित्सक बंधु हैं उनके लिए ये पौधा इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में रेड इलेक्ट्रिसिटी के अंदर इस्तेमाल हुई है और मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के रूप में होल प्लांट इस्तेमाल होती है। ये पौधे का करेक्टर अगर हम देखेंगे तो ये पौधा <clears throat> एक तो एंटीबैक्टीरियल है, यानी बैक्टीरिया से फाइट करने वाला, एनी टाइप ऑफ बैक्टीरिया, जिस जितने भी तरह के बैक्टीरियल डिजीज़ हैं उसमें ठीक करने का, क्योर करने की काम करती है। साथ ही ये एंटी फंगल भी है और ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड पे बहुत ही महत्वपूर्ण एक्शन होती है। यानी निश्चित ही ये depression, pain killer, brain tumour, brain TB ये मेडिसिन होगी और साथ ही मस्कुलर पेन में भी काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसी वजह से आरी का इस्तेमाल मस्कुलर पेन के लिए अब बाहरी एप्लीकेशन में होती है। ये पौधा को पहचानने के लिए अगर हम लोग देखेंगे तो इसके डिस्क्रिप्शन में ये एवरग्रीन है, हमेशा हरा भरा पौधा है, डेंस एवरग्रीन है। साथ ही ये एरोमेटिक है, यानी उसमें हमेशा एक खुशबू लिए हुए रहता है। इसके पौधे के पास जाने से एक परफ्यूम की खुशबू मिलती है, खास करके कैम्फरस खुशबू मिलती है, कैम्फर जैसा मिलता है, कपूर का खुशबू आती है। नीडल लाइक इसकी पत्तियां होती है, साथ ही सॉफ्ट होती है, मुलायम होती है। कंस्टिट्यूएंट अगर देखेंगे तो इस पौधे का कंस्टिट्यूएंट सीनियर है, सीनियल केमिकल है, कैम्फर है, <clears throat> volatile oil है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें। धन्यवाद साथी।